हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं notereview. दोस्तों, अगर आप अपने Laptop पे SSD इंस्टॉल करने जाओगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, अलग-अलग ब्रांड के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और लोगों को कंफ्यूजन होता है यार कि एक सौ बीस जीबी जो कि लगभग 2000 के आसपास मिलता है उसको लगाना चाहिए, या लगभग 250 जीबी जिसका कॉस्ट 3000 के आसपास आता है उसको लगाना चाहिए, या 500 जीबी के आसपास का जो हमारा SSD आता है साढ़े पाँच छः हज़ार के आसपास उसको लगाना चाहिए। तो बेसिकली दोस्तों, अगर आपने मेरे वीडियोस को फॉलो किया होगा तो मैंने तीनों तरीके के SSD को इंस्टॉल कर लिया है अपने Laptop में, अलग-अलग Laptop में। तो मुझे काफ़ी अच्छे से आइडिया मिला है कि यार एक सौ बीस जीबी का SSD किसके लिए बेहतर रहता है, ढाई सौ वाला किसके लिए अच्छा है, पाँच सौ वाला किसके लिए अच्छा है। तो अगर आप अपने पैसे सही से इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आई विल रिकमेंड कि आप इस video को पूरा अंत तक देखिएगा और video अच्छा लगता है तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। अब देखो यार, मैं आपको बहुत ही बेसिक से समझाता हूं कि SSD की जरूरत क्यों होती है। कभी भी आप अपने Laptop को ओपन करते हो तो जितना जल्दी वो ओपन होके आएगा, विंडोज़ के जितने भी चीज़ है सब ओपन होके आएंगे, तो टाइम कम लगेगा और वो चीज़ आपको SSD के अंदर ही देखने को मिलेगा। हार्ड डिस्क में जनरली एक डेढ़ मिनट का टाइम लग जाता है, SSD के अंदर लगभग पंद्रह से बीस सेकेंड्स में ये काम हो जाते हैं। कोई भी सॉफ्टवेयर आपको ओपन करने हैं तुरंत तुरंत से ये SSD आपको ओपन करके दे देगा। लेकिन सेम टाइम पे यार SSD ना बहुत महंगा भी होता है और महंगा होता है तो वहां पर दिमाग लगाना पड़ता है कि कितने जीबी का SSD यूज करना चाहिए। तो देखो यार, अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ ऐसी है कि Laptop ओपन किया, बस कुछ कुछ वीडियोस देखे, कुछ कुछ सॉफ्टवेयर चलाए थोड़ा मोड़े जो बहुत बेसिक वाले हैं, और लेक्चर्स यूज़ कर लिए, देख लिए, थोड़े मोड़े प्रेजेंटेशन बना लिए, मतलब बहुत ही छोटा मोटा काम है आपका, तो आई थिंक उस केस में आप एक सौ बीस जीबी के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि यार एक सौ बीस जीबी के आसपास का जो कॉस्टिंग आता है वो दो हज़ार आता है, और यहीं पर अगर आप एक हज़ार और लगा दोगे तो आपको लगभग ढाई सौ जीबी के आसपास मिल जाएगा। तो यहाँ पर अकलमंदी क्या है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा इतने दिन के एक्सपीरियंस के हिसाब से कि भैया आप दो सौ पचास जीबी के आसपास का जो SSD आता है उसके अंदर ज़रूर देखना। अगर आपका बजट अलाउ करता है एक हज़ार रुपये अगर अभी नहीं है तो बचा लो और उसके अंदर इन्वेस्ट करो। फायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। देखो एक सौ अट्ठाईस जीबी का आप लगाओगे तो घुमा फिरा करके आपको एक सौ दस जीबी के आसपास का स्पेस मिलेगा, थोड़ा सा तो वो बैकअप में जाता है, तो एक सौ दस जीबी के आसपास का स्पेस मिला। उसके अंदर आपने विंडोज़ इंस्टॉल किया, कुछ कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, तो बीस से तीस जीबी तो आराम से भर जाएगा। अब आपको स्पेस कितना मिला, लगभग सत्तर से अस्सी जीबी। अब उसमें भी अगर आप कोई फाइल ये सब स्टोर करना स्टार्ट कर दोगे, कुछ मूवीज़ ये सब इंस्टॉल मतलब डाउनलोड करके रखोगे, कोई सीरीज डाउनलोड करके रखोगे, तो वो आपके SSD के अंदर यूज़ होने लगेगा, तो उस केस में थोड़ी दिक्कत आएगी। लेकिन हाँ, अगर आपके पास हार्ड डिस्क भी है, मतलब SSD plus hard disk, तो फिर आप ये वाला कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हैं, एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला के साथ भी जा सकते हैं। बट अगर आपका Laptop में केवल SSD जा रहा है और एक सौ अट्ठाईस जीबी जा रहा है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि भैया थोड़ा सा सोच लेना, एक सौ अट्ठाईस से बेहतर रहेगा कि ढाई सौ जीबी वाला के साथ जा सकते हैं। अब देखो मेरे Laptop में लगभग एक डेढ़ साल या आई थिंक दो साल मैंने ढाई सौ जीबी यूज़ किया है, तो उसमें मुझे फ़ायदा क्या होता है, आप देखो मैं हूँ मैकेनिकल बैकग्राउंड से, जब मैं कॉलेज में था तो मैं मैकेनिकल में जितने भी इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है, कैटिया हो गया, सॉलिड वर्क्स हो गए, और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर जो कि मतलब चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर रहते थे। तो उसको जब मैं इंस्टॉल करके रखता था तो सी ड्राइव पे ही रखता था और वो SSD के अंदर रहता था। इसके ऊपर से मैं वीडियोज़ Editing करना स्टार्ट किया तो हर तरीके के सॉफ्टवेयर मुझे रखने होते हैं। तो उसके लिए घुमा फिरा करके ना इतना सारा तामझाम होने के बाद मेरे सी ड्राइव में लगभग अस्सी जी बी के आसपास का स्पेस यूज़ हो रहा था। तो उस केस में तो मैं एक सौ अट्ठाईस जी बी ले ही नहीं सकता था, कुछ काम ही नहीं हो पाता मेरा पूरा, मतलब हंड्रेड परसेंट मेमोरी जब यूज़ होगा ना तो Laptop का ऐसे ही बैंड बज जाएगा। तो इस वजह से मैंने ढाई सौ जी बी स्टार्ट में ही लेने की कोशिश की थी। अब हुआ क्या कि मुझे बहुत सारे काम होते हैं, तो बहुत सारे, जैसे यही video मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सी ड्राइव में डालूंगा, एडिट करूंगा, उसके बाद फिर जो भी करना है करूंगा, उसको साइड करूंगा अपने दूसरे वाले हार्ड डिस्क के अंदर। तो उस केस में क्या होता था कि मेरा जो सी ड्राइव था उसमें स्पेस भरते जाता था और मुझे जो प्रॉब्लम होता था, मतलब बॉटल नेक टाइप का आप बोल सकते हो, क्योंकि अगर किसी भी डिवाइस के अंदर जो इसका मान लो दो सौ जी बी है इसके अंदर, और अगर आप एक सौ अस्सी जी बी भर दोगे ना तो इसका परफॉर्मेंस ऐसे ही ड्रॉप हो जाएगा, जो कि आप समझ सकते हैं। तो कभी भी इस तरीके के चीज़ अगर आपके साथ हो रहे हैं तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ढाई सौ जी बी के साथ आप जा सकते हैं। अब देखो ढाई सौ जी बी बहुत अच्छा रहेगा, सेफ जोन में आप रहोगे, चाहे वो फ्यूचर की भी बात आती है तो दिक्कत नहीं आएगी। अब मैंने क्यों पाँच सौ जी बी यूज़ किया, क्योंकि यार छः हज़ार रुपया लगता है इसका, लगभग साढ़े पाँच से छः हज़ार, तो डबल हो जा रहा है, जो कि आप समझ सकते हैं। लेकिन इसमें डबल मतलब जो इसके अंदर लगा हुआ है वो पाँच सौ बारह जी बी वाला है। तो पाँच सौ बारह जी बी लगाने के बाद मुझे फ़ायदा क्या हो रहा है कि मेरा बीस ही तीस परसेंट ही स्पेस यूज़ हो रहा है, बाकी का स्पेस खाली है। तो मैं बहुत सारे वीडियोस अगर रिकॉर्ड भी कर लेता हूँ, रखता भी हूँ, एडिट भी करता हूँ, तो मुझे वो परफॉर्मेंस में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने पड़ते हैं, क्योंकि अगर मैं पाँच सौ बारह जी बी नहीं यूज़ कर रहा था तो मुझे बहुत दिक्कत आ रही थी। तो ये सारी चीज़ों को अगर मैं कंक्लूड करके आपको सिंगल वर्ड में बताऊं तो बहुत बेसिक काम करने हैं। अगर आपको स्टोर करके रखना नहीं है कुछ भी, मतलब फाइल, जंक फाइल या वेब सीरीज या जो भी चीज़ आप समझ रहे हैं, बहुत सारे जीबीज अगर आपको स्टोर करके नहीं रखने हैं, आपके पास हार्ड डिस्क पहले से है, तो यहाँ पर आप एक सौ अट्ठाईस जीबी के साथ जा सकते हैं, दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन I will suggest you कि आप उसके ऊपर जाओ, ढाई सौ जी बी वाला Laptop अगर आप खरीद रहे हो तो वो वाला SSD देखो, या फिर अगर आप अपग्रेड ही कर रहे हो तो एक ही बार पैसे लगाओ, ढाई सौ जी बी मिनिमम लगाओ। और इसके ऊपर अगर आपका काम है, जैसे मेरा काम है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे डेटास को मुझे स्टोर करके रखने होते हैं, जल्दी जल्दी मुझे एडिट करना होता है, कभी कोई video का कोई क्लिप उठाया, कहीं कहीं से उठाया, तो सारी चीज़ मेरे स्टोर करके रखते हैं। तो उस केस में मैंने पाँच सौ जी बी का यूज़ किया। अगर आपकी भी रिक्वायरमेंट कुछ ऐसी है तो ही आप पाँच सौ जी बी का यूज़ करना, अदरवाइज I think ढाई सौ G B is more than sufficient. अब देखो Gaming ये सब आप करोगे तो मुझे नहीं लगता है कि कोई SSD के अंदर रखता होगा। अगर रखते हो तो कोई बात नहीं, आपके लिए और अच्छी बात है, आप अच्छा खासा पैसा मतलब रखे हो। तो उस केस में अगेन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि ढाई सौ से थोड़ा ऊपर कोशिश करना, क्योंकि पाँच सौ में रहोगे तो आपके लिए ही बहुत ज़्यादा फायदा होगा फ्यूचर के हिसाब से। और अगर आप मेरे जैसा video एडिट करते हो तो I will again recommend कि आप पाँच सौ जी बी के साथ ही जाओ, आप भी फ्यूचर प्रूफ रहोगे।
तो इस video में मैंने आपको सब कुछ बताने की कोशिश किया, थोड़ा सा अनकट टाइप का video था, बस जो भी मेरा एक्सपीरियंस था मैंने आपको शेयर कर दिया। अगर आपको कोई भी चीज़ खरीदना होगा, सारे यूजफुल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, आप जाकर के परचेस कर सकते हैं। मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे notereview सर्च कर लेना, मैं मिल जाऊंगा, आपसे बात भी कर लूंगा। और साथ ही साथ ये video अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, शेयर करना, और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में। Thanks a lot for watching.